Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इंग्लिश ग्रामर का रिवीजन सीरीज आपके लिए डेली अपलोड कर रहे हैं, डेली एक वीडियो आपके लिए बना रहे हैं ताकि यार आप लोग का इंग्लिश ग्रामर का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको समझ में आ जाए। और ऑलरेडी रेगुलर लेक्चर्स में हमने इंग्लिश ग्रामर का लगभग 25 से 30 वीडियोस ऑलरेडी बना के रखा हुआ है। अगर आपने हमारे वीडियोस को नहीं देखा है ना तो there are 30 different different topics of English grammar which we had uploaded for all the standard and we had created a separate playlist for that also. तो आपको अगर वो वीडियोस देखना है तो हमारे प्लेलिस्ट में चले जाना। प्लेलिस्ट बहुत सारे हैं हमारे, हमारे चैनल में प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे तो बहुत सारे प्लेलिस्ट दिखेंगे और उसमें से आपको इंग्लिश ग्रामर का एक प्लेलिस्ट दिखेगा, उसमें लगभग 25 से 30 वीडियो थे, ठीक है, और अभी भी आपको देखने मिल जाएंगे तो आप वहां से पढ़ाई कर सकते हैं। लेकिन आज हम लोग आपके लिए इंग्लिश ग्रामर का रिवीजन लेक्चर वीडियो लेकर आ रहे हैं और जैसा कि आप जानते हैं हम पिछले 5 से 10 दिनों से हम लोग रोज आपके लिए इंग्लिश ग्रामर का रिवीजन सीरीज लेकर आ रहे हैं और खास करके ये उन बच्चों के लिए भी यूजफुल है जो सेवेंथ में इस वक्त है, जो एट्थ में है, इस वक्त नाइन्थ में है और खासकर टेंथ वाले, जो टेंथ के बोर्ड के स्टूडेंट्स अभी 5 दिन के अंदर उनको टेंथ का बोर्ड एग्जाम देना है ना, पाँच पाँच छह दिनों के अंदर, तो उनके लिए भी बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। और खासकर इलेवेंथ स्टूडेंट्स और ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए भी। ट्वेल्थ का तो चलो अभी फिलहाल में रनिंग में है एग्जाम, और इलेवेंथ के लिए भी यूजफुल होगा क्योंकि इंग्लिश ग्रामर में कुछ आए या ना आए लेकिन do as directed में आपने देखा होगा ऐड ए Question Tag, जो कि अक्सर 1 से 2 मार्क्स का आपको एग्जाम में आता ही आता है। यानी कि आज का वीडियो अगर आप देख लेते हो तो आपके एग्जाम में आपका 1 से लेके 2 मार्क्स, 1 या फिर 2 मार्क्स कंफर्म हो जाएगा। तो एक आपको ऐसा लग रहा होगा कि सर ये पूरा वीडियो 15 मिनट का 10 मिनट का जो भी बनेगा उसमें सिर्फ एक ही मार्क्स मिलेगा। अरे यार एक मार्क्स भी बहुत कीमती होता है, लोग एक मार्क्स के लिए तो एक एक घंटा दो दो घंटा पढ़ाई करते, आप तो सिर्फ 10 मिनट का वीडियो देखने वाले हो। तो वीडियो को एंड तक देख लेना, आज पूरा कंसेप्ट पता चल जाएगा ऐड ए Question Tag का और जिंदगी में कभी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। और एक और चीज बता दूं कि टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए हमने एलएमआर की सीरीज की शुरुआत की है, जिसमें मैथमेटिक्स के वीडियो आपको हर चैप्टर के पूरा का पूरा मिल रहा होगा। That is last moment revision पूरा अच्छे से करा रहे हैं। हमने साइंस की भी शुरुआत कर दी एलएमआर, वो भी आपको मिल रहा होगा, वन शॉट आपको मिल रहा है साइंस का, ठीक है, वन शॉट वीडियोस। इसके अलावा पीडीएफ्स के मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन के वीडियो, पेपर फॉर्मेट, हर चीज हमने डाल रखा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस टेलीग्राम पे जा रहा है, वीडियोस भी अवेलेबल है। ज्योग्राफी के मैप्स हमने बना दिए हैं, जाके देख लेना। और कई सारे और इंपॉर्टेंट टॉपिक बचे हुए वो हम आपके लिए लाएंगे, चिंता मत करना, हर चीज आपको मिलने वाला है। तो चलिए इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं सबसे पहले, बाकी बातें बाद में होती रहेगी। चलो तो सबसे पहले यहाँ पे, अ, जो टॉपिक है हमारा, जैसे कि आप जानते हो कि क्या है ऐड ए Question Tag. तो ऐड ए Question Tag मतलब क्या होता है, सिंपल भाषा में अगर मैं बताने की कोशिश करूं कि अगर कोई भी व्यक्ति हमें कुछ बोलता है, जैसे कि अगर मैं बोलता है, अ, कोई भी बोलता है आपको he is a nice boy, He is a nice boy, तो हम लोग क्या करते हैं, जैसे आप कोई एक सेंटेंस अगर हिंदी में बोल रहे हो, अरे वो लड़का बहुत अच्छा है, राहुल सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, क्या वो अच्छा पढ़ाते हैं? जैसे कि हम कोई भी बातें अगर बोलते हैं, कोई भी बातें अगर हम बोलते हैं तो उसके जस्ट बाद में हम लोग उसका एक निगेटिव बात भी बोलते हैं, या फिर अगर कोई हम लोग निगेटिव बात बोलते हैं तो उसके जस्ट बाद हम लोग क्या बोलते हैं, एक पॉजिटिव बात बोलते हैं। जैसे कि अगर मैं बोलूंगा वो बहुत अच्छा क्रिकेट खेलता है, क्या वो अच्छा क्रिकेट खेलता है, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से जो चीजें होती है वो हमारा क्या बनाता है, एड ए Question Tag बनाता है। जैसे कि यहाँ पे एक स्टेटमेंट है और जनरली ये यूज होता है हमारे इंग्लिश ग्रामर में, जैसे कि आप जानते हो। तो स्टेटमेंट क्या बोलता है, he is a nice boy, तो हमें इसको बोलना होता है he is a he is a nice boy, isn't he, isn't he, और आगे आ जाता है क्वेश्चन मार्क कि ही वो एक बहुत अच्छा लड़का है, क्या वो अच्छा लड़का है, वो बहुत बुरा लड़का है, क्या वो बुरा लड़का है, ऐसा। तो ये जो चीजें होती है ना, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, add a Question Tag. Whenever we speak any positive statement, just उसके बाद नेगेटिव स्टेटमेंट बोलते हैं, ठीक है ना। हमारी वो आदत होती है कि मतलब एक लैंग्वेज होता है उस तरीके से हम लोग बोलते हैं, और यही पूरा फंडामेंटल चीज है किसका, एड ए Question Tag का। अब एड ए Question Tag का तो मैंने एकदम जस्ट बेसिक इंट्रोडक्शन दिया, इसको हम लोग इंट्रोडक्शन ही बोलेंगे, टेंशन मत लेना, पूरा डिटेल में अभी बताने वाला हूं, एक एक चीज आपको समझेगा। तो ये बेसिक इंट्रोडक्शन था, जस्ट आपको समझ में आ जाए कि हाँ add a Question Tag actual में होता क्या है। यानी कि हमें कोई भी स्टेटमेंट दिया रहता है, उसके आगे हमें कुछ वैल्यूज प्रोनाउंस का यूज करके एंड कुछ वैल्यूज का यूज करके हमें डालना पड़ता है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क आ जाता है जो हमें क्वेश्चन पूछता है। क्योंकि एड ए Question Tag मतलब क्या होता है, हमें क्वेश्चन डालना है वहां पे, हम क्वेश्चन सवाल पूछ रहे हैं कि राहुल बहुत अच्छा क्रिकेट खेलता है, तो क्या वो अच्छा क्रिकेट खेलता है, क्वेश्चन मार्क, हम सवाल जनरेट कर रहे हैं, तो that is why is known as the Question Tag, ठीक है। तो समझ लो यहां पे Question Tag की बात करें कि कभी भी जो सेंटेंसेस होते हैं, और आपको पता है कि इसके पहले ही जस्ट इसके पहले के लेक्चर में हमने इंग्लिश ग्रामर में एक टाइप ऑफ सेंटेंस का टॉपिक पढ़ाया था, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चार टाइप के सेंटेंस होते हैं, वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो चारों टाइप के सेंटेंस मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में कराया है, इंग्लिश ग्रामर के रिवीजन वीडियो सीरीज में ही, प्लेलिस्ट में भी अपडेटेड है, वो जाके वहां से भी देख सकते हो। तो सेंटेंस जनरली क्या होते हैं, चार टाइप के होते हैं, लेकिन यहाँ पे जो एड ए Question Tag में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मतलब जो सवाल पूछे जाते हैं, उसमें जो सेंटेंस सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, या तो वो खुद एक इंटरोगेटिव स्टेटमेंट रहेगा, इंटरोगेटिव सेंटेंस रहेगा, या तो वो एक अफर्मेटिव सेंटेंस रहेगा। क्या रहेगा, अफर्मेटिव सेंटेंस। अब इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात करें, ऑब्वियसली ये सेंटेंस क्या होता है, क्वेश्चंस पूछने के लिए बना होता है, ठीक है। और ये जो अफर्मेटिव सेंटेंस होता है, ये जनरली क्या होता है, कोई कमांड देने के लिए, कोई ऑर्डर देने के लिए, कोई स्टेटमेंट देने के लिए होता है। तो इस प्रकार की चीजें इसमें की जाती है। अब एक चीज याद रखना, हमेशा जब आपको कोई सेंटेंस दिया रहेगा और सेंटेंस के आगे आपको अगर बोला रहेगा कि एड ए Question Tag करो, तो सेंटेंस के आगे हमें क्या लगाना पड़ेगा, Question Tag लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा, Question Tag लगाना पड़ेगा। और हमेशा एक चीज याद रखना कि ये जो Question Tag रहेगा वो हमेशा क्या होता है, इंटरोगेटिव इन नेचर होता है। हमेशा याद रखना कि वो होता है इंटरोगेटिव इन नेचर, यानी कि आपका जो भी सवाल रहेगा वो सवाल कैसा रहेगा कि आप कुछ पूछ रहे हो। यानी कि अगर आपको किसी ने बोला कि he is a good boy, ठीक है, तो आप क्या बोलोगे, he is a good boy, यानी इजंट, इजंट ही, इजंट ही, मतलब क्या पूछ रहे हो आप, सवाल पूछ रहे हो, तो यानी कि इंटरोगेटिव इन नेचर, मतलब हमेशा क्वेश्चन मार्क जो होगा उसके एंड में आएगा। और एक मजे की बात बताऊं, जब मैं छोटा था, जब मैं टेंथ स्टैंडर्ड या फिर नाइन्थ स्टैंडर्ड सेवन स्टैंडर्ड में था, तो एड ए Question Tag हमेशा ढूंढता था मैं, ठीक है। तो पूरे पेपर में do as directed होते हैं, चार मार्क्स पांच मार्क्स के लिए आते हैं, तो do as directed में अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, name the figure of speech आ गया, या फिर कुछ चेंज द वॉइस आ गया। चेंज द वॉइस के टॉपिक भी आएंगे, हमारे रेगुलर लेक्चर्स में बनाए हुए हैं, रिवीजन भी आ जाएगा उसका, ठीक है। चेंज द वॉइस हो गया। लेकिन सबसे फेवरेट मेरा क्वेश्चन ना ये होता था, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था ये फुकट में मार्क्स मिलता है हमें, बस हमें ना कॉमा डाल के कुछ चीजें लिखना है, बस क्वेश्चन मार्क डाल दिया, मिल गया एक मार्क्स, मिल गया दो मार्क्स, तो इस प्रकार से चीजें होती है, ठीक है। तो हमेशा याद रखना सेंटेंस प्लस Question Tag, और Question Tag हमेशा क्या होता है, इंटरोगेटिव इन नेचर होता है, यानी कि क्वेश्चन मार्क हमेशा होता है। और जनरली, जनरली क्या होता है, इसमें जो वर्ड्स यूज किए जाते हैं वो या तो मॉडल वर्ब्स होते हैं, modal verbs is nothing but the helping verbs, क्या होते हैं ना, हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं, ठीक है ना। और हेल्पिंग वर्ब्स जैसे कि एग्जांपल के तौर पे बताओ, इज हो गया, आर हो गया, कैन हो गया, कुड हो गया, शुड हो गया। तो इस प्रकार के जो वर्ड्स होते हैं ना, इसको हम लोग हेल्पिंग वर्ब्स बोलते हैं, मॉडल वर्ब्स बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो वर्ब्स होते हैं नॉर्मली इसी को यूज किया जाता है in the statement, in the sentence, to make sure it will be converted into Question Tag, and इसको कन्वर्ट किया जाता है पॉजिटिव से निगेटिव में, यानी कि अगर इज दिया रहेगा तो ये हो जाएगा इजंट, नॉट लग गया आगे, इजंट हो गया, कैन के जगह पे हो जाएगा कांट, ठीक है, आर के जगह पे हो जाएगा आरंट, कुड के जगह पे हो जाएगा कुडंट, शुड के जगह पे हो जाएगा शुडंट। तो इस प्रकार से चीजें लगती है, समझ में आ गया। तो positive becomes negative, negative becomes positive, ये चीज आपको ध्यान रखना है। क्या होता है कि कोई भी अगर पॉजिटिव स्टेटमेंट दिया, यानी कि पूरे स्टेटमेंट में, पूरे सेंटेंस में अगर आपको वर्ड्स जो है वो पॉजिटिव दिख रहे तो उसको हमें क्या बनाना होता है, निगेटिव बनाना होता है, यानी कि उसको Question Tag में ऐसा बनाओ कि वो निगेटिव लगे। जैसे कि he is a good boy, तो ये पॉजिटिव है, he is a good boy, ये एक पॉजिटिव है, लेकिन हमने Question Tag में क्या लिखा, इजंट ही, मतलब राहुल एक बहुत अच्छा लड़का है, क्या वो अच्छा लड़का है, तो मतलब उसका निगेटिव करके क्वेश्चन मार्क डाल दो, तो ये हो जाता है आपका एड ए Question Tag. वैसे ही अगर कोई निगेटिव स्टेटमेंट दिया रहता है, निगेटिव स्टेटमेंट दिया रहता है तो उसका पॉजिटिव बना लेने का, जैसे कि यहां पे क्वेश्चन आएगा he is not a good boy, ये क्या है, ऑलरेडी एक निगेटिव स्टेटमेंट है, he is not a good boy एक निगेटिव स्टेटमेंट है, लेकिन अगर उसको हमें एड ए Question Tag करना रहेगा तो मैं कैसे लिखूंगा, इज ही, इज ही मतलब पॉजिटिव लिखा, तो नेगेटिव का पॉजिटिव लिखना होता है, पॉजिटिव का नेगेटिव लिखना होता है, यही पूरा फंडामेंटल चीज है Question Tag का। ये जो चीज, ये जो इंसान जो है ना, कोई भी आप में से स्टूडेंट्स, अगर ये चीज को आप समझ लेते हो, पूरे जिंदगी में जब भी आप इंग्लिश पढ़ोगे, इंग्लिश ग्रामर पढ़ोगे, तो उसमें आपको एड ए Question Tag की तकलीफ कभी नहीं होगी। फुकट का आपको एक मार्क्स दो मार्क्स कंफर्म मिलेगा, इतना मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं। ठीक है दोस्तों, क्लियर है, समझ में आ गया होगा। अब जाते हैं एग्जाम्पल्स की तरफ, पॉजिटिव से नेगेटिव वाले एग्जाम्पल्स एंड कुछ निगेटिव से पॉजिटिव वाले एग्जाम्पल्स। इसको देख लो, छोटा ही वीडियो है, इसको देख लोगे पूरा क्लियर हो जाएगा एड ए Question Tag, और एग्जाम्स में कैसे भी पूछेंगे तो आप इसका आंसर जो है कर पाओगे। ठीक है, तैयार हो आप लोग? चलो फटाफट से जाते हैं और हमारे जो बाकी के जो क्वेश्चंस है इसको हम लोग सॉल्व कराते हैं, यानी कि क्या करते हैं, जो हमारा Question Tag के एग्जाम्पल्स है इसको हम लोग करवाते हैं। चलो रेडी हो गए? ओके, तो सबसे पहले मेरे को बोर्ड क्लीन करने दो, एक सेकंड रुक जाओ खाली आप, ठीक है, वन सेकंड ओनली, ठीक है, हम लोग फिर आपको एग्जाम्पल करा देंगे। ओके, और ये बेसिक चीजें जो मैंने लिखाया था इसको आप स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। जो भी चीज मैं लिखा रहा हूं अगर आपको ऐसा लगता है कि यूजफुल होगा आगे जाके आपके लिए नोट्स के लिए काम आएगा तो जरूर से इसको ले लेना। और आपको एक चीज बता दूं कि ये इंग्लिश ग्रामर सिर्फ ट्वेल्थ तक सीमित नहीं होता है, आगे आप जितने भी पढ़ाई करते हो ना, जैसे आप ग्रेजुएशन में जाते हो तो वहां पे भी इंग्लिश होता है, इंग्लिश ग्रामर होता है। And second the most important thing, if you if you are preparing for some competitive exam ना, लाइक आईबीपीएस प्रिपेयर कर रहे हो, government job, railway job, and even most of the job का जो एग्जाम्स होता है उसके अंदर इंग्लिश ग्रामर का एक पार्ट होता है। इवन इंजीनियरिंग करने के बाद जो गेट का एग्जाम देना होता है उसमें भी इंग्लिश ग्रामर का एक पार्ट होता है। अब वो इंग्लिश ग्रामर में ऐड ए Question Tag का क्वेश्चन मैंने अक्सर देखा, क्योंकि I have given, uh, one और टू गवर्नमेंट एग्जाम्स, ठीक है, क्लियर नहीं कर पाया अलग बात है, because of lack of preparation, मेरे को टाइम ही नहीं मिलता है यहाँ से, तो मैं वहाँ क्या करूँगा, ठीक है ना। तो आप जानते हो कि आपके लिए हम पाँच पाँच छः छः वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं दिन में, इस वजह से मुझे टाइम नहीं मिल पाता है, and I am doing some other stuff also, तो जिसकी वजह से मैं प्रिपेयर नहीं कर पाया, जस्ट मैंने कैजुअली ऐसी एक्सपीरियंस लेने के लिए दिया था। लेकिन आपको चिंता नहीं करना है, हमारा जो National Study Channel है आप जानते होंगे, JR Tutorials National Study, उस पर तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की स्पेशली हम तैयारी करवाने वाले हैं। तो आप लोग अगर उस चैनल को विजिट नहीं किया है आपने तो जाके चैनल को विजिट कर लेना, लिंक हमारे चैनल के सेक्शन में दिया हुआ है, चैनल के सेक्शन में हमारे चारों चैनल का नाम है, जाके देख लेना, सब्सक्राइब कर लेना, विजिट कर लेना, आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी बने हुए हैं, ठीक है। चलो सबसे पहले हम लोग देखेंगे पॉजिटिव से लेके निगेटिव स्टेटमेंट, यानी कि ऐसे स्टेटमेंट जो पहले पॉजिटिव दिए होते हैं फिर उसको निगेटिव बनाने होते हैं ऐड ए Question Tag के। तो क्वेश्चन कैसे पूछता है, लेट सपोज आपको एक क्वेश्चन पूछा है यहाँ पे, फर्स्ट वन क्या पूछा है, रोहन, <laughs> रोहन मेरे भाई का नाम है, ठीक है, तो Rohan is a clever boy, Rohan is a clever boy, ऐसा एक क्वेश्चन हमें पूछा हुआ है, ठीक है ना, Rohan is a clever boy, और यहां पे ऐसा आपको दिया रहेगा ऐड अ Question Tag, ऐसा आपको पूछा रहेगा ऐड ए Question Tag, यानी कि इसका आपको आंसर लिखना है। तो कैसे लिखोगे, एक मार्क्स का सवाल है यार, एक मार्क्स का सवाल है, कैसे लिखोगे? तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, जो स्टेटमेंट दिया रहता है ना उसको आंख बंद करके लिख दो। सबसे पहले क्या दिया हुआ है कि Rohan, Rohan is a clever boy, ये आपने लिख दिया, फिर कॉमा डाल दो, ये बहुत जरूरी चीज है। पूरा स्टेटमेंट एज इट इज लिखने के बाद आपको कॉमा डालना है। और अब सोचना है, अब ये सोचना है कि कभी भी जो आप वर्ड यूज करोगे वो क्या रहेगा, वो एक प्रोनाउन रहेगा। क्या रहेगा, वो एक प्रोनाउन रहेगा। तो अब मुझे एक बात बताओ कि ये पूरे स्टेटमेंट में, ठीक है, पूरे स्टेटमेंट में आप Rohan is a clever boy बोल रहे हो, यानी कि इज का क्या हो जाएगा, इज का क्या हो जाएगा, is, isn't, is not तो लिखोगे नहीं ना, ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो पॉजिटिव और निगेटिव बनेगा, तो इज का क्या हो जाएगा, इज नॉट। तो इज नॉट तो आप ऐसा लिखते नहीं हो, इजंट लिखते हो, तो इजंट हो गया, ठीक है, इजंट हो गया। अब इजंट के आगे क्या लिखोगे, इजंट रोहन Isn't Rohan. तो इसको पढ़ के दिखाओ पहले तो। Rohan is a clever boy, isn't Rohan, ऐसा अच्छा लग रहा है क्या बोलने में? Rohan is a clever boy, isn't Rohan. Rohan एक अच्छा लड़का है, क्या रोहन अच्छा लड़का है? तो रोहन बोलने में मजा नहीं आ रहा, उसकी जगह पे कोई दूसरा वर्ड होता है। और यही हमारा एक बेसिक रूल है इंग्लिश ग्रामर का कि whenever if we are converting a positive statement into a negative statement by using our add a question tag, तो इसके बाद इजंट के बाद पॉजिटिव से निगेटिव में कन्वर्ट करने के बाद जो व्यक्ति का नाम होता है उसका हमें नाम नहीं लिखना होता है, उसका हमें प्रोनाउन यूज करना होता है। क्या यूज करना होता है? प्रोनाउन। तो मुझे बात बताओ, रोहन क्या है? एक लड़के का नाम है, तो प्रोनाउन क्या हो जाएगा? लड़के के लिए प्रोनाउन क्या यूज किया जाता है? ही। लड़की रहेगी तो शी, ठीक है। तो इजंट ही और आगे क्वेश्चन मार्क्स मिल गया आपको एक मार्क्स। इतना सिंपल तो पूछता नहीं है वैसे, add a question tag, he is a clever boy. आगे एक दो और हार्ड वाला बताऊंगा तो आपको समझेगा। तो Rohan is a clever boy, इसका एड ए Question Tag क्या हो जाएगा? Rohan is a clever boy, isn't he, क्या वो क्लेवर बॉय है? इस प्रकार से। तो ये हो गया पहला एग्जाम्पल, ठीक है, समझ में आ गया। ऐसे दो तीन एग्जाम्पल और कराऊंगा, पॉजिटिव से निगेटिव वाले, फिर निगेटिव से पॉजिटिव वाले भी करा दूंगा, आपको चिंता नहीं करना है। आप लोग बस कनेक्टेड रहो हमारे साथ, तो आपको हर चीज हम प्रोवाइड करेंगे। चलो ये हो गया, इसको रफ कर लेते हैं अभी। First example is done, okay. Next example, second example क्या दिया है सेकंड एग्जांपल में? Do you like me, do you like me, यह हमें क्वेश्चन पूछा है, ठीक है ना। एड ए Question Tag करो इसको, do you like me. तो मैं इसको कैसे लिखूंगा सबसे पहले, do you like me, आगे कॉमा और उसके आगे क्या आएगा? डू का हो जाएगा don't, negative statement, do positive था, डू का हो गया डोंट, तो डोंट आगे क्या आएगा, कौन बोलेगा? डोंट क्या है इसमें? यू, तो don't you दिया हुआ है तो don't you और आगे क्वेश्चन मार्क। कितना सिंपल था, है कि नहीं? कितना सिंपल क्वेश्चन क्या पूछा था हमें कि do you like me पूछा है, do you like me, क्या आप मुझे पसंद करते हो? समझ में आ रहा है? तो do you like me, don't you, पसंद नहीं करते हो क्या? Don't you, ऐसा वाला, ठीक है। तो do you like me, don't you, ये हो गया। एक और एग्जांपल चलो इधर ही करा देता हूं, थर्ड एग्जांपल, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछा है हमें, ठीक है, एक आप लोग का फेवरेट क्वेश्चन है, do you, do you like Free Fire, ये आप लोग का फेवरेट होगा, ठीक है ना, ये आप लोग का फेवरेट होगा। किसका किसका फेवरेट है मुझे कमेंट करके बताना फटाफट से। Do you like Free Fire, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका कैसे आ जाएगा, एड ए Question Tag करना इसमें, एड अ Question Tag, ये क्वेश्चन है, आपको पूछा है, ठीक है ना, क्वेश्चन पूछा है आपको क्या, do you like Free Fire, तो आप लिखोगे do you like Free Fire, comma क्या आ जाएगा, डू का डोंट, आगे हो जाएगा यू, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क बहुत जरूरी है, आधा मार्क्स कट जाएगा क्वेश्चन मार्क। मैं कभी-कभी भूल जाता था क्वेश्चन मार्क डालना, मेरे आधे मार्क्स कट हो जाते थे। एक मार्क्स का क्वेश्चन है तो एक आधा मार्क्स ही मिलेगा अगर आपने क्वेश्चन मार्क ये खाली ये नहीं डाला तो। तो do you like Free Fire, don't you, क्या आपको पसंद नहीं है, ऐसा मैंने पूछा। समझ में आ गया। चलो ये हो गया तीन एग्जाम्पल्स, ऐसे एक और करा दूंगा तो आपका ये पूरा हो जाएगा पॉजिटिव से लेके निगेटिव वाला, ठीक है। चलो रफ कर देता हूं और आप लोग इसको स्क्रीनशॉट लेते जाओ, इजी वाला करा रहा हूं, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेते जाओ, आपको बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है ना।
और ऐसे ही आएंगे एग्जाम में। आपको एक मार्क्स से दो मार्क्स, दो क्वेश्चन भी आ गए अगर कुल मिला के, तो आपको दो मार्क्स यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पे आपको मैं एक, अ, दे रहा हूं, समझ लो, अ, चौथा है हमारा, ठीक है। चलो मेरा नाम ही ले लेता हूं, Rahul is a very clever boy. इसका क्या करना है आपको, again add a Question Tag. कैसे आएगा मुझे बताओ। पहले तो स्टेटमेंट पूरा लिखना पड़ेगा कि Rahul is a very clever boy, comma आ जाएगा, उसके बाद कॉमा जरूर डालना, statement same as it is लिखने के बाद कॉमा आ जाएगा। अब यहां पे इज दिया हुआ है तो इसका हो जाएगा इजंट, ठीक है, इसका हो जाएगा इजंट, ठीक है। अब एक और क्या हो जाएगा यहां पे, इसका जब इजंट हो जाएगा तो राहुल के जगह पे आप क्या लिखोगे, प्रोनाउन। राहुल कौन है, लड़का है, तो इजंट ही हो जाएगा, इजंट ही क्वेश्चन मार्क, ठीक है। समझ में आ रहा है, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। ओके, अब देखो एक क्वेश्चन ऐसा आता है जो मैं इसलिए बता रहा हूं कि ये क्वेश्चन बहुत वि-, अलग टाइप का होता है। जैसे कि I am a honest student, मैं एक ऑनेस्ट स्टूडेंट हूं। ऑनेस्ट मतलब बहुत सच्चा स्टूडेंट हूं, ठीक है। यहां पे मैं लिख देता हूं ऐड ए Question Tag, ये बहुत अलग टाइप का है देखो, ठीक है। ये अगर आप सीख गए तो बिल्कुल परेशानी नहीं होगी ऐड ए Question Tag में। सबसे पहले सेम टू सेम लिखोगे, I am a honest student, ये आपने लिख दिया, कॉमा दे दिया, I am a honest student, comma दे दिया। अब यहां पे क्या आएगा मुझे बताओ, तो ये एम लिखा है, जैसे इज का इजंट हो गया, ठीक है, आर का आरंट हो जाता है, कुड का कुडंट हो जाता है, कैन का कांट हो जाता है, शुड का शुडंट हो जाता है। वैसे एम का क्या होना चाहिए, एमेंट होना चाहिए। <laughs> एमेंट होता है क्या, कभी वर्ड सुना है क्या एमेंट या फिर एम नॉट, ऐसा कुछ तो सुना नहीं है, तो ये वर्ड नहीं होता है। तो उसकी जगह पे क्या आएगा, मतलब आप भी सोच में पड़ गए होगे कि सर फिर एम कैसे लिखेंगे हम लोग, am I am a honest student, am I am a honest student, तो उसका मैं क्या लिखूंगा, एम एन तो लिख नहीं सकता, तो क्या आएगा। तो हमेशा बता दूं कि जब भी आपको एम ए एम ये वर्ड अगर आपको दिखता है ऐड ए Question Tag में, तो एम का होता है आरंट, एम का हो जाता है आरंट, एम नॉट का हो जाता है आर, याद रखना, उल्टा उसका बताऊंगा आगे, निगेटिव से पॉजिटिव वाले में बताऊंगा, ठीक है। तो I am a honest student, aren't I, aren't I question mark. तो I am, I am a honest student, aren't I, क्या मैं नहीं हूं? यस, तो ये सवाल है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। एक, एक मार्क्स यहां पे आपके कंफर्म हो गए, एक मार्क्स आपके कंफर्म हो गए। बस किसका खेल है यहां पे, कॉमा का, और यहां पे जो वर्ड आएगा और प्रोनाउन का, इसका ही खेल है पूरा ऐड ए Question Tag. ये समझ गए, सब कुछ पा लोगे आप लाइफ में, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, मतलब नेक्स्ट टाइप। अब पॉजिटिव से निगेटिव आपने देख लिया किस प्रकार स्टेट-, अ, स्टेटमेंट पॉजिटिव रहता है तो उसको निगेटिव कैसे करते हैं, ये आपने सीख लिया। अब एक और सीख लेते हैं यहाँ पे कि अगर निगेटिव स्टेटमेंट दिया है तो निगेटिव से पॉजिटिव कैसे हम लोग बनाएंगे, ये हम लोग सीख लेते हैं, ठीक है। फटाफट से सीखते हैं दोस्तों। चलो फिर हमारा आज का लेक्चर पूरा हो जाएगा। तो हमारा आज का अगला टॉपिक है क्या है, निगेटिव दिया रहेगा, निगेटिव सेंटेंस दिया रहेगा, उसको क्या बनाना है दोस्तों, पॉजिटिव बनाना है, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे देखो, पहला एग्जांपल इसमें तो निगेटिव स्टेटमेंट ले लेते हैं यहां पे, जैसे कि you haven't सी, क्या लिखा है, you haven't seen this web series yet. आपको पूछा है you haven't seen this web series yet, क्या तुमने अब तक ये वाला वेब सीरीज नहीं देखा? बच्चे लोग देखते हैं ना वेब सीरीज, ठीक है ना, हम भी कभी कभार टाइम मिलता है तो देख लेते हैं यार। तो you haven't seen this web series yet, तो इसका क्या आएगा, इसका आपको बोला है करो add a Question Tag, add a Question Tag आपको करने बोला है एक मार्क्स के लिए। तो कैसे करोगे, तो सबसे पहले आपने जब क्वेश्चन को देखा तो ये जो चीज लिखा हुआ है ये एक निगेटिव तरीके से लिखा गया क्योंकि यहाँ पे हैवेंट लिखा है। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पे, सबसे पहले same statement, you haven't seen this web series yet, उसके बाद कॉमा। अब निगेटिव वाले को पॉजिटिव बनाओगे तो हैवेंट का बन जाएगा हैव, ठीक है, निगेटिव का बन गया हैवेंट का बन गया हैव, जैसे हैव का हैवेंट बन रहा था पहले वाले केस में, अब यहां पे निगेटिव का पॉजिटिव हैवेंट का हैव बन रहा है और यू का तो यू ही आता है, तो हैवेंट यू और question mark, sorry have you question mark, यानी कि क्वेश्चन इस प्रकार पूछा था कि you haven't seen this web series yet comma have you, क्या आपने देखा है क्वेश्चन मार्क। ये हो गया हमारा निगेटिव से पॉजिटिव। कितना मजेदार था, है कि नहीं, कितना सिंपल है। आपको भी ऐसा लग रहा होगा कि यार ये ऐड ए Question Tag में फटा पता नहीं कहां से यार घबराहट होती थी, आज फटाफट हम लोग ने सब चीज देख लिया और इतना ईजी लगने लगा है, है कि नहीं। तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताना कि क्या आपको हमारा English Grammar Revision Series helpful हो रहा है कि नहीं। और इसके पहले भी तीस से ज्यादा वीडियो हमने हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस में पढ़ाया हुआ इंग्लिश का, वो भी जाके देख लेना, वो भी आपके लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। उसमें सब टॉपिक्स है, इनडायरेक्ट स्पीच है, क्लॉज है, टेंसेस है, इनडायरेक्ट स्पीच है, और भी ऐसे कई सारे टॉपिक्स उसमें बना के रखे हैं। तो हमारे प्लेलिस्ट में है इंग्लिश ग्रामर का प्लेलिस्ट, वहां से जाके तीस, तीस पैंतीस वीडियो से अच्छे से पढ़ाई कर लेना वहां से भी, ठीक है। ओके, अब इसको मैं मिटाता हूं ताकि मैं आपको अगला एग्जाम्पल करा सकूं, ठीक है। चलो ध्यान से देखना, देखो अभी ध्यान से अगला एग्जाम्पल। तो लेट्स सपोज यहां पे second one more example I am taking here, ठीक है। Your, your, your brother is not, ठीक है, your brother is not living, your brother is not living in London, ठीक है, your brother is not living in London. कुछ Question Tag लगाना है, कैसे करोगे? सबसे पहले same statement, your brother is not living in London, तो ये क्या है, नेगेटिव है, not living, तो यहाँ पे आ जाएगा इज, इज नॉट का इजंट हो गया ना, ये इजंट का क्या हो जाएगा इज, और आगे ब्रदर है, तो ब्रदर कौन है, योर ब्रदर, मतलब कौन होगा वो, ब्रदर के लिए क्या प्रोनाउन यूज करते हैं, ही, तो इज ही क्वेश्चन मार्क। तो your brother is not living in London, is he, हो गया Question Tag खत्म, क्लियर है। तो है कि नहीं सिंपल दोस्तों, यही है दोस्तों, यही होता है, बस लोगों को पता नहीं होता है बेसिक कंसेप्ट, इसीलिए शायद वो पीछे रह जाते हैं, लेकिन हमने आपको पूरा का पूरा कंसेप्ट पढ़ा दिया, ठीक है। ये हो गया, मिटा रहा हूं इसको ताकि एक और एग्जांपल मैं करा सकूं, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेते जाना आपको जो भी अच्छा लग रहा है, ठीक है। चलो एक और एग्जाम्पल देखते हैं, थर्ड एग्जाम्पल क्या बोला है क्वेश्चन में, हमें क्वेश्चन पूछा है I am never on time, I am never on time, ये क्वेश्चन हमें पूछा है कि मैं कभी भी टाइम पे नहीं आ पाता यार, मेरा बहुत ज्यादा किस्मत खराब है, मैं कभी भी टाइम पे नहीं आ पाता, I am never on time. तो यहां पे पहले तो सेम स्टेटमेंट लिखोगे, I am never on time, फिर आ जाएगा कॉमा। अब आप क्या लिखोगे, नेवर है, नेवर मतलब नॉट वाला सेंटेंस है, निगेटिव स्टेटमेंट है, निगेटिव को पॉजिटिव लिखोगे तो एम नेवर मतलब ये चीज निगेटिव है, तो एम का क्या बन जाता है, मैंने बताया था एम के लिए यूज करते हैं आर। तो अगर निगेटिव स्टेटमेंट हो, अगर पॉजिटिव होता, पॉजिटिव से निगेटिव लिखना होता तो हम क्या लिखते हैं इसके लिए आरंट, हम लोग क्या लिखते हैं आरंट लिखते हैं, लेकिन ये ऑलरेडी निगेटिव है तो निगेटिव के लिए पॉजिटिव आएगा तो सिर्फ क्या आएगा आर। तो यहां पे आर और आई यहां पे दिया हुआ है, तो आर आई क्वेश्चन मार्क। तो I am never on time, R I suit हो रहा है क्या? <laughs> सूट हो रहा है क्या? आर आई नहीं हो रहा है। इसके लिए मैं आपको एक चीज बता दूं कि कुछ स्टेटमेंट के एक्सेप्शनल केस होते हैं, यहां पे आर आई नहीं आता है, ये आ जाएगा एम। अब मैं केस और बताता हूं, अगर यहां पे ऐसा होता we are never on time, ये अगर ऐसा क्वेश्चन होता, ठीक है ना, we are never on time होता, तो इसके जगह पे हम लोग लिखते we are never on time aren't we, sorry are we, are we, तो वी के लिए आर यूज करते, लेकिन आई अकेला था इसके लिए एम यूज किया। तो ये क्या हो जाएगा, I am never on time, I am never on time, am I, am I, क्या मैं टाइम पे आया? वैसे ही we are never on time, तो हम लोग के लिए क्या आ जाएगा आर वी। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना, यही सिर्फ फर्क है, ठीक है, क्लियर है? तो समझ में आ गया होगा उम्मीद करता हूं। बस यही था दोस्तों हमारा आज का वीडियो, जिसमें हमने प्रॉपर तरीके से आपको एक्सप्लेन किया है कि सबसे पहले ऐड ए Question Tag होता क्या है, उसका बेसिक कंसेप्ट क्या होता है, उसको लिखा कैसे जाता है, प्रोनाउन को कैसे यूज किया जाता है और क्या फंडामेंटल होते हैं उसके, वो सभी एक्सप्लेन किया। और कुछ एग्जांपल्स दोनों ही केस में, पॉजिटिव से नेगेटिव बनाने वाले और नेगेटिव से पॉजिटिव बनाने वाले Question Tag, ये दोनों ही एक्सप्लेन कर दिया है। और उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त हो गया है और उम्मीद करता हूं कि हमारे जितने भी हम वीडियोस आपके लिए रिसेंट में अपलोड कर रहे हैं, अ, डेली वीडियोस 3 से 4 5 वीडियोस बना रहे हैं, ये आपके लिए बेनिफिशियल हो रहे होंगे, तो प्लीज हमें उसी प्रकार से कमेंट करके प्यार दिखाते रहना, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, बोलने की जरूरत नहीं होना चाहिए क्योंकि दोस्तों मोटिवेशन उसी से मिलता है, लाइक करते जाना। और दोस्तों अगर हमारे वीडियोस आपको पसंद आते हैं ना तो अच्छा अच्छा कमेंट करोगे तो बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है, तो कमेंट करना, वीडियो को लाइक करना।
और जितना हो सके उतना शेयर करना लोगों को, क्योंकि ये हो सकता है रिविजन के टॉपिक जो इंग्लिश ग्रामर के हैं वो लोगों को नहीं पहुंच पाए, तो please share to the maximum people. और फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो, अगर हमारे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.